हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः shiv coaching classes पर स्वागत है। Class-12 Physics NCERT में आज का टॉपिक है निकट दृष्टि दोष, जरा दृष्टि दोष, दूर दृष्टि दोष, इन पर चर्चा करेंगे। ये जो टॉपिक है टेंथ क्लास के physics पोर्शन में भी है, तो यदि टेंथ के स्टूडेंट इसे देख रहे हैं तो अच्छे तरीके से तैयार कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले निकट दृष्टि दोष। निकट दृष्टि दोष शब्द से अर्थ क्या निकलता है? निकट दृष्टि दोष नहीं, देखने में दोष, लेकिन ऐसा नहीं होता। ये जो शब्द है इसका अपोजिट है इसका परिभाषा। निकट दृष्टि दोष यानी निकट की वस्तु दिखाई न देना, लेकिन ऐसा नहीं है। निकट दृष्टि दोष में निकट की वस्तुएं स्पष्ट दिखाई देती है, ठीक है ना। यानी जिसको निकट दृष्टि दोष है उसको पास की वस्तुएं, निकट यानी पास यानी समीप की वस्तुएं स्पष्ट दिखाई देती है, किंतु दूर की वस्तुएं स्पष्ट दिखाई नहीं देती, ठीक है ना। शब्द का सीधा अपोजिट करेंगे, उल्टा कर देंगे तो उसका परिभाषा निकल कर आ जाएगा। निकट दृष्टि दोष यानी निकट की वस्तु दिखाई देना निकट दृष्टि दोष कहलाता है, और दूर की वस्तुएं दिखाई नहीं देना। यानी निकट दृष्टि दोष में प्यारे बच्चों पास की वस्तुएं स्पष्ट रूप से दिखाई देती है, किंतु दूर की वस्तुएं स्पष्ट रूप से दिखाई नहीं देती। वहीं पे यदि हम बात करें दूर दृष्टि दोष की, तो दूर दृष्टि दोष या दीर्घ दृष्टि दोष में दूर की वस्तुएं स्पष्ट रूप से दिखाई देती है, किंतु पास की वस्तुएं स्पष्ट रूप से दिखाई नहीं देती। इसका कारण क्या है वो चीज हम चर्चा करेंगे। जैसे प्यारे बच्चों आपके पास एक डायग्राम है, यहां पर मैं थोड़ा सा आपको एक डायग्राम के माध्यम से समझाना चाहता हूं। ये आपका आंख हो गया। आंख में प्यारे बच्चों एक लेंस लगा रहता है, ठीक है। आंख में क्या रहता है? लेंस, जिसे बोलते हैं नेत्र लेंस। ये आपका नेत्र लेंस है। क्या है? नेत्र लेंस। ये आपका रेटिना है। क्या है? रेटिना। जो प्रतिबिंब है वास्तव में कहाँ बनता है? यहां से प्रकाश किरणें चली, ठीक है, प्रकाश किरणें चलती है यहां से प्यारे बच्चों, प्रकाश किरणें चल रही है, ठीक है, और ये आपतित हुई कहाँ पे? नेत्र लेंस पे। इसके बाद ये जो किरणें नेत्र से अपवर्तित होकर रेटिना पर मिलती हैं और स्पष्ट रूप से प्रतिबिंब हमें प्राप्त होता है। कुछ समझें आप लोग कि जो प्रकाश किरणें हैं सबसे पहले देखिएगा आंख में प्रवेश करता है पर बच्चों, जिसे पुतली कहते हैं, आप पुतली से उसके अंदर होता है नेत्र लेंस। नेत्र लेंस से अपवर्तित होता है प्रकाश किरण, और अपवर्तित, अपवर्तन के फलस्वरूप एक दूसरे से जो एक किरणें हैं रेटिना पर जाकर टकराती है और वास्तव में किसी वस्तु का प्रतिबिंब रेटिना पर ही बनता है। लेकिन यदि प्यारे बच्चों ये जो प्रकाश किरणें हैं रेटिना पे न टकराकर पहले ही एक दूसरे से मिल जाएं, पहले ही एक दूसरे से मिल जाएं, तो ये जो दोष है उत्पन्न हो जाता है, मतलब पहले ही प्रतिबिंब बन जाए, ठीक है। जैसे ये आपका प्यारे बच्चों पुनः हम आंख बनाते हैं, थोड़ा आगे इसको बढ़ाते हैं, ठीक है, ये आपका पुतली होता है, इसके अंदर है हमारा नेत्र लेंस, ठीक है, ये आपका नेत्र लेंस। प्रकाश किरणें यहां से चलती हैं, ठीक है, ये प्रकाश किरणें चली और प्यारे बच्चों ये पहले ही टकरा गई, ये पहले ही टकरा गई, यहां पे ही टकरा गई, तो प्रतिबिंब यहां पर बनना शुरू हो जाएगा, तो नेत्रिका पे नहीं बन पाता, सॉरी रेटिना पर नहीं बन पाता, जिसके कारण से निकट दृष्टि दोष उत्पन्न हो जाता है। तो दो कंडीशन हो सकता है, दो कंडीशन, या तो ये आपका भैया क्या है पूरा का पूरा एक प्रकार से है ना गोला के रूप में ये पूरा आकृति है, या तो इसकी वक्रता त्रिज्या बढ़ जाए, मतलब इसका आकार थोड़ा सा बढ़ जाए, या तो प्यारे बच्चों जो प्रकाश किरणें हैं पहले ही अपवर्तन के फलस्वरूप टकरा जाए। तो दो कंडीशन पे यहाँ पर है ना जो प्रतिबिंब है वो कहाँ बनने लगता है, रेटिना के पहले बनने लगता है। पहला है नेत्र लेंस और रेटिना के बीच की दूरी बढ़ जाए, यानी हमने पहले ही बता दिया ये नेत्र लेंस है और रेटिना बीच की दूरी बढ़ जाए तो जो प्रतिबिंब है उसके पहले ही बनने लग जाएगा, रेटिना के पहले ही बनने लग जाएगा। तो जो दोष उत्पन्न हो जाएगा वो निकट दृष्टि दोष, यानी निकट की वस्तुएं दिखाई देगी किंतु दूर की वस्तुएं में ऐसे दिखाई नहीं देती। दूसरा है नेत्र लेंस की फोकस दूरी कम हो गई हो, अर्थात वक्रता त्रिज्या बढ़ गई हो, यानी वक्रता त्रिज्या बढ़ जाए, वक्रता त्रिज्या बढ़ जाए या नेत्र लेंस की फोकस क्या हो जाए, दूरी कम हो जाए। नेत्र लेंस की बात कर रहे हैं, नेत्र लेंस यानी कहने का मतलब ये जो अंदर नेत्र है इसकी बात मैं नहीं कर रहा हूं, ये पूरा का पूरा आंख है प्यारे बच्चों। नेत्र लेंस इसकी इसकी फोकस दूरी यदि कम हो जाए तो भी ये दोष उत्पन्न हो जाता है। समझ गए निकट दृष्टि दोष। निकट दृष्टि दोष में निकट की वस्तुएं दिखाई देती है किंतु दूर की वस्तुएं नहीं दिखाई देती। इसका कारण क्या है पर बच्चों, वास्तव में ये जो प्रकाश किरणें हैं वो नेत्र लेंस से अपवर्तन होता है, तो कहाँ पर ये टकराना चाहिए, रेटिना पर टकराना चाहिए। लेकिन यदि उसके पहले टकरा गया, उसके पहले ये जो अपवर्तित किरणें हैं मिल गई, तो प्रतिबिंब जो हमारा प्यारे बच्चों वास्तव में जो रेटिना में बनना चाहिए वो रेटिना से पहले ही बन रहा है। इस कंडीशन में हमें निकट की वस्तु दिखाई देती है किंतु दूर की वस्तुएं स्पष्ट रूप से दिखाई नहीं देती। जैसे स्वस्थ व्यक्ति के पास इसका स्वस्थ नेत्र इस प्रकार से होता है, लेकिन जो निकट दृष्टि दोष युक्त व्यक्ति होता है उसका जो नेत्र होता है उसकी संरचना इस प्रकार से होती है। प्रकाश किरणें आपतित तो होती हैं लेकिन अपवर्तन के फलस्वरूप प्यारे बच्चों जो टकराना चाहिए रेटिना पर तो पहले ही टकरा जाता है, ये कंडीशन होता है। ठीक है, इसको नोट डाउन कर लें। अब इसके निवारण हेतु हम क्या करें कि इसका निवारण हो सके, तो इसके निवारण हेतु हम इसके सामने जैसे हर व्यक्ति को देखते हैं जिसको जो कि आंख से कमज़ोर होता है, जिसको स्पष्ट रूप से दिखाई नहीं देता। आजकल तो बहुत सारे विद्यार्थी हैं जो कि पाँच साल की उम्र से उनको चश्मा लग जाता है, दस साल की उम्र से ही चश्मा लग जाता है। या आप देखेंगे एट्थ क्लास में आपके ही क्लासमेट में बहुत सारे बच्चे ऐसे होंगे जिनको चश्मा लग जाता है। इसका कारण यही होता है प्यारे बच्चों, कुछ बच्चों को पास की वस्तु दिखाई देती है, दूर से ब्लैक बोर्ड ही दिखाई नहीं देता, व्हाइट बोर्ड ही दिखाई नहीं देता, है ना। जब व्हाइट बोर्ड दिखाई ना दे, मतलब दूर दूर से दिखाई ना दे, तो वो निकट दृष्टि दोष हो जाता है। इसके लिए हम निकट के लिए अवतल लेंस का प्रयोग करते हैं। इस आ, दोष के निवारण हेतु हम अवतल लेंस, अवतल लेंस को करते क्या है, जैसे आप मान लीजिए चश्मा यूज करते हैं प्यारे बच्चों, तो उसमें लगा है अवतल लेंस, तो आंख के बाहर होता है, वो संयोजित करता है प्रकाश किरणों को। जो ये प्रकाश किरणें बर्तन के फलस्वरूप रेटिना से पहले टकरा जाती है, तो ये प्रकाश किरणों को समायोजित, समायोजित करके ऐसे भेजता है कि अब बर्तन के फलस्वरूप रेटिना पर टकराएं, जिससे स्पष्ट रूप से दिखाई देता है। तो इस दोष के निवारण के लिए अवतल लेंस का प्रयोग किया जाता है, ठीक है, जिसकी फोकस दूरी नेत्र से उसके दूर बिंदु की दूरी के बराबर होता है। कहने का मतलब जब हम अवतल लेंस का प्रयोग कर लेते हैं, कहाँ पर, आंख के पहले जो भी हम चश्मा यूज करते हैं प्यारे बच्चों, तो वो संयोजित कर देता है और अंतिम प्रतिबिंब कहाँ पर जो प्रकाश किरणें हैं रेटिना पर टकराती है और रेटिना पर प्राप्त हो जाता है, ठीक है। जैसे यहाँ पर डायग्राम के माध्यम से आप समझ सकते हैं, ये आपका भैया आंख है और आंख में अपन ने क्या किया, यहाँ पे एक क्या लगा दिया, अवतल अवतल लेंस लगा दिया, तो ये प्रकाश को संयोजित करता है और अंत में प्रकाश किरण रेटिना पर टकराती है। तो ये हो गया हमारा निकट दृष्टि दोष। थोड़ा समझने की जरूरत है। अब बात करेंगे दीर्घ दृष्टि दोष या दूर दृष्टि दोष, ठीक। थोड़ा सा एक चीज और क्लियर करना चाहता हूं, जैसे आप याद करेंगे कि अवतल या उत्तल किस में प्रयोग करेंगे, थोड़ा समझिएगा। तो यहां पर मैं आपसे कह दूं निकट दृष्टि दोष और दूर दृष्टि दोष, या इसी को बोलते हैं दीर्घ दृष्टि दोष, ठीक। तो यहाँ पर निकट में तीन शब्द हैं, दूर में दो शब्द हैं, तो अवतल में अवतल, ठीक है, इसमें तीन है तो चार, यहाँ पर देखिए, और यहाँ पर दूर में दो अक्षर हैं तो यहाँ पर उत्तल में तीन अक्षर हैं, ठीक है, ये हो गया। मतलब तीन अक्षर वाले शब्द के साथ चार अक्षर वाला और दो अक्षर वाले के साथ तीन अक्षर, तीन से चार और दो का तीन से। इस प्रकार निकट दृष्टि दोष के लिए अवतल लेंस का प्रयोग करते हैं और दूर दृष्टि दोष के लिए उत्तल लेंस का प्रयोग करते हैं, उत्तल लेंस का प्रयोग करते हैं। तो निकट के लिए प्यारे बच्चों किसका प्रयोग करेंगे, अवतल लेंस का। दूर दृष्टि दोष के लिए यूज करेंगे इसका उत्तल लेंस का। ओके, तो दूर दृष्टि दोष, अब देखिएगा जैसा शब्द का अर्थ निकल रहा है वैसे होता नहीं है। दूर दृष्टि दोष, दूर की वस्तु दिखाई न देना, ऐसा नहीं है। इसमें दूर की वस्तु दिखाई देती है किंतु पास की वस्तु स्पष्ट रूप से दिखाई नहीं देती। इसका कारण क्या है, जैसे निकट में जो प्रतिबिंब वाकई में कहां पर बनना था, स्वस्थ व्यक्ति का रेटिना पर बनना था, वो रेटिना पर ना बनकर पहले बनता था, लेकिन दीर्घ में इसका अपोजिट होगा।
जो रेटिना पर बनना था वो रेटिना से आगे टकराएगा। ये प्रकाश किरणें अपवर्तन जो लेंस से अपवर्तित होता है तो ये प्रकाश किरणें कहां पर टकराएगी, रेटिना से बाहर, समझ रहे ना। तो नेत्र में इस प्रकार दोष होने पर दूर की वस्तुएं स्पष्ट दिखाई देती है किंतु निकट की वस्तुएं दिखाई नहीं देती। इसका कारण क्या है पर बच्चों, नेत्र लेंस और रेटिना के बीच की दूरी कम हो जाए, मतलब ये थोड़ा सा सिकुड़ जाए, यहां से यहां तक दूरी कम हो जाता है, जिस कारण से प्रतिबिंब जो है रेटिना से बाहर बनने लग जाता है। दूसरा है या तो लेंस की फोकस दूरी बढ़ जाए, जो आपका नेत्र लेंस है इसका फोकस दूरी बढ़ जाए, तब पर भी दीर्घ दृष्टि दोष या दूर दृष्टि दोष उत्पन्न हो जाता है। इसके निवारण हेतु आप लोग लिख सकते हैं, इसके निवारण हेतु उत्तल लेंस का प्रयोग किया जाता है। नोट डाउन कर लें निवारण, तो दूर दृष्टि दोष या दीर्घ दृष्टि दोष के निवारण हेतु उत्तल लेंस का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, अब थोड़ा अगला हेडिंग डालेंगे आप लोग, इसका डायग्राम बना लेंगे आप लोग, ठीक है, विधिवत, ठीक है, आप लोग डायग्राम बना लें। इसके बाद स्टूडेंट आपको लिखना है जरा दृष्टि दोष। तीसरा है आपका जरा दृष्टि दोष, जरा दृष्टि दोष, ठीक है। जरा दृष्टि दोष में बुढ़ापे में जब आंख की समंजन क्षमता कम हो जाती है तो ना तो निकट की वस्तुएं दिखाई देती है और ना ही दूर की वस्तुएं स्पष्ट रूप से दिखाई देती है, और इस प्रकार के दोष को हम जरा दृष्टि दोष कहते हैं। आप लोग नोट डाउन करेंगे जरा दृष्टि दोष क्या है। बुढ़ापे के समय में जब आंख की समंजन क्षमता कम हो जाती है तब ना तो पास की वस्तुएं स्पष्ट रूप से दिखाई देती है प्यारे बच्चों, और ना ही दूर की वस्तुएं स्पष्ट रूप से दिखाई देती है। मतलब जैसे आपके घर में बुजुर्ग होंगे तो आप लोग जरा देखिएगा उनको, है ना, ऐसे असमंजस बना रहता है, तब उनको एक काला चश्मा दिया जाता है ऑपरेशन के बाद, ठीक है, और इसके बाद मोटा लेंस लगाया जाता है, द्विफोकसी लेंस, द्विफोकसी लेंस का प्रयोग करते हैं जिससे जरा दृष्टि दोष दूर हो जाता है। द्विफोकसी लेंस यानी दो प्रकार से फोकस करेगा, पास की वस्तु को भी दिखाई देगा और दूर की वस्तुओं को भी स्पष्ट रूप से हम देख सकते हैं। तो जरा दृष्टि दोष बुढ़ापे अवस्था में यानी बुढ़े लोगों के, है ना, उत्पन्न होता है। हम लोगों के जरा दृष्टि दोष नहीं होने वाला, ये केवल बुढ़ापे पर ही उत्पन्न होता है। तो बूढ़े व्यक्ति को ना तो पास की वस्तुएं स्पष्ट दे, दिखाई देती है और ना ही दूर की वस्तुएं स्पष्ट रूप से दिखाई देती है, ठीक है, उसे कहते हैं जरा दृष्टि दोष। क्या बोलते हैं पर बच्चों, दरा, सॉरी, जरा दृष्टि दोष। और इसके निवारण हेतु द्विफोकसी लेंस का प्रयोग करते हैं। किसका प्रयोग करते हैं? द्विफोकसी लेंस। अब यदि आपके एग्जाम में पूछा जाएगा तो केवल दो ही पूछा जाएगा, एक निकट दृष्टि दोष और एक दीर्घ दृष्टि दोष। कभी रेयर कंडीशन में जरा दृष्टि दोष पूछा जा सकता है, वैसे तो कभी नहीं पूछा जाएगा। उम्मीद करता हूं तीन चीज आप क्लियर कर लिए होंगे और तीन ही महत्वपूर्ण है जो कि आपके सिलेबस में है। आप लोग अच्छे तरीके से तैयार कर लें, चाहे आप टेंथ के या ट्वेल्थ के स्टूडेंट, दोनों क्लास में ये जो दृष्टि दोष है वो इंपॉर्टेंट है। और वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें। मिलते हैं इसी प्रकार अगली वीडियो के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।